और बड़ी खबर इस वक्त आ रही है किशन गंसी जहाँ पर बंगलादेशी घुसपैट की कोशिश की गई है जिले से सटे फशिम बंगाल के इसलपुर के बॉर्डर एलाके में घुसपैट की कोशिश की गई बंगलादेशी नंक्रिकों ने भारतीय सीमा में घुसने का प्रयास किया है बेसर और अस्थानिय लोकों ने इस कोशिश को आरा के नाकाम कर दिया घुसपैटियों को समझा कर वापस लोटा आया गया भारत बंगलादेश सीमा पर अलज लगतार जारी है और इस बीच एक बार पर से बंगलादेशों के तरफ से जो है फुसपैट की कोशिश की जा रही है और इस खबर पर जैदर जानकारी के साथ नियुजेटिन समवादा था आशीश जोड़ चुक है गस्ती पेज कर दी गई है यह जो उस तरफ ते बंगलादेशी नागरी कुशने का प्रयास किये थे उन्हें भी समझा भुजा कर वापस किया गया है लोकल पुलीस और बीस दोनों इसमें बागी तारी होकर समझा के लोगों को समझा भुजा कर भेजने का प्रयास कर रहे हैं फिर भी एलर्ट है पूरे देश में जहां पर बॉर्डर के बगल में अलर्ट है उस पर पूरी मुस्तेदी रखी जा रही है अब बीस दो के वरी अधिकारी लगातार केंप कर रहे हैं और सारे चीज के मुनिटिंग कर रहे हैं जी बहुत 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 शुक्रे आशे इस इस तबाम जानकारी के लिए तो बंगलादेशी नाकरीकों की कोशिश को नाकाब गड़ दिया गया है क्योंकि ये प्रयास कर रहे थे घुसने का और आप जड़ा तस्वीरे देख लीजे ये तस्वीर एक्स्क्लूसिफ इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर रिसलपूर के बॉर्डर इलाके और बिलकुल ये एहतियाद जो आपको नजर आ रही है इसकी उस वक्त से ही शुरु प्रयुट्री फोर्ड्स है उसकी तरफ से यहां पर लोगों को समझाया क्या और वापस किया क्या है अस्थानिये लोग जो है उनकी तरफ से भी यहां पर बहुत इस पर संजीद्गी दिखाएगी गंभीरता दिखाएगी और लोग अलर्ट रहे हैं उन्हें भी पता है कि यह घुसपैट हो सकता है और बॉर्टर का इलाका है इसलिए चौक सी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है बेसरफ के तमाम और असानिये जो पुलिस है उनको आप देख सकते हैं जो इस इलाके में चलकत भी करते हुए आपको देख रहे होंगे इसलपूर के बॉर्टर इ जाकर वापस लोटा आया कया है तो एक बड़ी परिशानी इस वक्त पस्चिं मंगाल के इसलपूर बॉर्टर की एक घटना है और यह जो बॉर्डर का इलाका है यह बिहार को भी छूता है कि शिंकंच के इस इलाके से यह सटा हुआ हाला कि आपको यहां पर बड़ी संख्य इन बंगलादेशी नाकिकों की दिख रही हो की जो भारतिय सीमा में प्रविश करना चाह रहे थे जह सरीके के हालात इस वक्त बंगलादेश में नसर आ रहे हैं उसके बाद इसकी आशंका सुरक्षा एजिंसियों के तरब से भी जाहर की गई है और जो राज्य अस्तर पर भी से लेकर बहुत कम भीरता से देखा जा रहा है क्योंकि यह माना जा रहा है कि तकरीबन एक से डेर करोड की जो आबादी है वहां से हटना चाहती है भारतिय सीमा में प्रविश करना चाहती है और जितने भी बॉर्डर के इलाके हैं जो पशिन बंगाल के सीमा से सटे हु स्क्रीन पर हलाकि यहां पर एतियात के तौर पर देखें सिर्फ यह जो आपको घिराबंदी नजर आ रही होगी इसी के इस तरफ बिहार की सीमा और भारत की सीमा हो जाती है और उसके दूसरी तरफ अगर आप चाहेंगे तो यह सीमा जो है वहां पर पशिम बंगाल और फि बड़ी चुनौती है और यह चुनौती सिर्फ इस इलाके के लिए है जहां पर चौकसी तो बढ़ती जा रही है लेकिन असानी लोकों को भी सचेत रहने की जरूरत है उन्हें भी सावधान और सचेत रहना इसलिए जरूरी है क्योंकि 24 आपको पता होता है कि आपके इलाके के लोग यह हैं या नहीं है ऐसे में यहां पर देखें बड़ी संख्या मंगला देशनी नाकिकों की आपको दिख रही हो कि जो इस तरफ आपको देख रहे हैं लेकिल प्रवेश करना चाहा रहे थे भारतियसी मांग